हेलो एवरीवन, कैसे हो सारे? होप करता हूं तुम लोगों के पास बहुत सारा पैसा। अगर भाई तुम्हारे पास पैसा है तो थोड़ा सा मेरे अशोक पांडा को डोनेट कर दो यार। ये थोड़ा सा सर से फट गया, थोड़ा सा काक से फट गया, थोड़ी इसकी गांड फट गया, तो भाई इसको प्लीज डोनेट करना। और इसका नंबर लिखो इक्यानवे बानवे, बाकी टिकटॉकर्स की गांड में। भाई मैंने लास्ट वीडियो Instagram रील्स के ऊपर निकाली, फिर मैंने सोची कि यार टिकटॉकर्स की मैंने बहुत ऐसी तैसी कर ली, अब थोड़ा नए टॉपिक पे बढ़ा जाए, इन सब चीजों को साइड करते हैं। मैंने सोची कि पाकिस्तान का रोस्ट करूं, फिर भाई लोगों ने इतने सारे मैसेज करे मेरे पास, स्पैम कर दिया कि भाई famehouse का रोस्ट करो, famehouse का रोस्ट करो। मैं सोच रहा यार ये फार्म हाउस का नाम तो सुना है, बहन करोड़ा, ये famehouse क्या चीज आ गई। फिर मैंने भाई सर्च करा, इसके पांच एपिसोड निकले, मैंने सारे के सारे देखे भाई, दिल पे पत्थर रख के देखने पड़े। और सारे देखने के बाद मेरे मुंह से एक ही चीज निकली।
ये तो टट्टी है।
यार मैं आप लोगों के साथ अपनी एक लाइफ की स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। मैं थोड़े टाइम पहले बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में था, मतलब बहुत ही ख़राब फेस चल रहा था मेरी लाइफ का, मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड था। पर ये भकलैंड शो देख के भाई उससे भी ज़्यादा डिप्रेशन आ गया मेरे को। यार ये तीस तीस मिनट के पांच एपिसोड देखे मैंने, सिर्फ तुम्हारे लिए इन छपरियों की शक्ल देखी है। क्या तो तुम मेरे को ढाई घंटे मेरी लाइफ के वापस दे दो, या फिर अभी अभी कॉमेंट सेक्शन खोलो और उसमें लिखो अंडी बंडी संडी इन छपरी टिकटॉकर्स की। और मैं क्या कह रहा था, कमेंट सेक्शन में डम्फर भी लिख देना। खैर आज की वीडियो भाई पूरी देखना, क्योंकि इसमें आपको यूट्यूब वर्सेस टिकटॉक वाला स्वाद मिलने वाला है, तो भाई एंड तक देखना। और अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। भाई पहले मैं शो के बारे में आपको कुछ बताना चाहूंगा। इस शो का नाम है famehouse. इसके अंदर इन्होंने बीस छपरी बुला रखे हैं, या फिर आप बोल सकते हो बीस एक्स टिकटॉकर्स भी बुला रखे हैं। और इनको बोली कि जो कूड़ा जो कूड़ा तुम टिकटॉक पे करते थे, सेम चीज तुम्हें टकाटक पे भी बनानी है, और जो इस शो को जीतेगा उसे मिलेगा फेम। समझ रहे हो फेम? भाई ये फेम तो ऐसे बांट रहे हैं जैसे marketing agency team zero seven को फेक फॉलोअर्स बांटती है। एक और एक और भाई फेम तो ये ऐसे बांट रहे हैं जैसे टीम जीरो सेवन देश बांटती है।
मार तो दिया तुमने उस बेकसूर तबरेज अंसारी को, लेकिन कल जब उसकी औलाद बदला ले तो ये मत कहना कि मुसलमान आतंकवादी है।
रुको जरा, सबर करो।
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
ये वो जगह है जहां इंडिया के टॉप इंटरनेट क्रिएटर्स करेंगे कोलैब।
टॉप इंडियन क्रिएटर, समझ रहे हो, टॉप इंडियन क्रिएटर। भाई ये चीजें सुन के ना मेरे दिमाग में एक शेर आया, भाई सुनना ठीक है। छपरी टिकटॉकर्स को देख के मेरे दिमाग में एक फीलिंग आई, छपरी टिकटॉकर्स को देख के मेरे दिमाग में एक फीलिंग आई कि इनके मुंह पे दूं मैं मूत।
ये वो जगह है जहां इंडिया के टॉप इंटरनेट क्रिएटर्स।
भाई शो अच्छा नहीं है, कम से कम बात तो अच्छी कर ले करो यार। इंडिया टॉप क्रिएटर, भाई क्या बकचोदी कर रहे हो तुम। मैं एक चीज बताऊं, भीड़ में भीड़ में तो बहुत दूर की बात है, अगर तुम्हें मैं अकेला भी खड़ा कर दूं ना तो भी भाई तुम्हें पता है सिर्फ चार इंसान ही पहचानेंगे, और वो भी एक तुम्हारा पापा, एक मम्मी और दो भाई बहन। अगर तुम ज्वाइंट फैमिली में रहते हो तो दो आदमी और जोड़ लो।
famehouse का कॉन्सेप्ट सबसे अलग है। फर्स्ट थिंग कि अभी तक इंडिया में किसी ने ऐसा ट्राई नहीं किया है किसी भी एप्लीकेशन में।
भाई हमारे डांसर भैया बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ऐसा शो इंडिया के इतिहास में पहली बार हो रहा है। ये splits villa, Roadies, Bigg Boss, ये तो चूतिया है ना भाई।
हाँ वैसे चूतिया तो है, पर भाई एक चीज बताऊं, ये कह रहा है हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार हो रहा, बिल्कुल सही कह रहा है, हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार हो रहा, पर ये शो नहीं, तुम जैसे चूतियों का नंगा नाच पहली बार हो रहा।
Hi, my name is Khan Rizwan.
Khan Rizwan मेरा जोकर बेबी <laughs> मेरा जोकर भैया, भाई इतना बढ़िया बंदा है ना, क्या नाम है इसका यार, मतलब समझ रहे हो, रिजवान खान ऐसा लगता है भैन चो एकदम हीरो जैसा नाम है, पर शक्ल तेरी पंचर वालों जैसी है यार।
हमें छपरी, हाँ हमें छपरी,
हाँ क्या कह रहे हो भाई, पंचर वाले भी उससे सुतरे हैं। अच्छा सॉरी यार, मैं पंचर वालों से सॉरी मांग लेता हूँ। ओ सॉरी फैजू।
ऑलरेडी लोग जानते हैं मुझे रिस्टार नाम से और जोकर नाम से भी जाना जाता हूँ, जिसके लिए मैं वायरल हुआ था बहुत ज़्यादा ही, ऑल ओवर इंडिया ही नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा वायरल हो चुका था।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
वर्ल्ड वाइड थोड़ा ज्यादा हो गया यार। अगर मुंबई में तुम्हारे साथ कोई चार कूड़ा चुगने वाले सेल्फी ले लेते, इसका मतलब ये थोड़ी है तुम पूरी दुनिया में फेमस हो गए। खैर चलो मैं एक बात बताता हूँ भाई, कुछ ज्यादा कवर नहीं करेंगे जोकर के बारे में। मैंने पिछली बार इसका एक दोस्त है फराज फराज करके जोकर, उसकी क्लिप यूज कर ली थी, उस साले ने मेरे ऊपर क्लेम मार दिया। तो भाई इस बार इनको सिर्फ इतनी फुटेज दूंगा जितनी यूट्यूबर इनको इज्जत देते हैं।
Hi guys, my name is Deepak and मैं लोगों को हंसाने के लिए फेमस हूँ। मतलब लोगों को मेरी स्माइल बहुत पसंद आती है।
हेलो गाइस, मेरा नाम elvish yadav और मैं फेमस हूँ, नहीं हंसने के लिए नहीं, इन जैसों की गांड मारने के लिए। हाँ मम्मी, वो सुबह कूड़ा चुगने वाला आता ना, मैंने उससे कूड़े की पन्नी पकड़ा दी, उसने साले ने कान बिंदवा रखे हैं, बाल रंगवा रखे हैं और ना पता क्या क्या करवा रखा है मम्मी, लेंस वेंस भी लगा रहा था। क्या कूड़े चुगने वाला नहीं था वो टिकटॉक? ओ यार मम्मी आजकल साले सेम से लगे हैं
हमें छपरी, हाँ हमें छपरी।
भाई। इनकी आंखों में बहन चोदों की मैं इतनी शर्म नहीं है भाई, इतनी गंदी शक्ल के दिखते हैं, मतलब इतनी भुंडी शक्ल है इनकी। अगर तुम विदाउट फिल्टर देख लोगे ना तुम्हारी उल्टी भी बाहर नहीं आई है। एक बारी को उल्टी भी कह दी कि मुझे बाहर नहीं आना। इस बार ना इनका रियल चेहरा दिख गया, अब तो तुम्हें समझ आ गया होगा। और उसके बाद भी इनमें सालों में इतना ज्यादा एटीट्यूड है, जैसे टिकटॉक पे नहीं इनके ट्विटर पे मिलियन फॉलोअर्स हो। तेरी कसम अगर ये आईफोन बारह प्रो मैक्स बहुत ज्यादा महंगा फोन अगर यो ना होता ना, तेरी कसम तेरी शक्ल देखती तेरा आगे फोड़ देता।
I am Kanishka and I am from Ghaziabad. I am a YouTuber. तो अब मैं फेम हाउस में आ रही हूँ, तो सबको रेडी रहना है बहुत सारी हॉटनेस देखने के लिए।
भाई एक सेकंड के लिए मुझे लगा कि यार दो चार ढंग के लोग आए होंगे, फिर मुझे याद आया कि ये तो टिकटॉकर की नस्ल है यार, ये कहाँ सुधरने वाली है। इनका सिंपल सा फंडा है, मैं तुम्हें बता दूं, इनका सब कुछ सेट है। गिलास मांगोगे जग देंगे, टैलेंट के नाम पे हक देंगे।
Swati Sharma, I am from Ranchi, but मैं मुंबई में रहती हूँ अपने हस्बैंड के साथ। हाँ, आपको लग रहा होगा, आप शॉक्ड हो गए होंगे कि हस्बैंड।
नहीं दीदी बिल्कुल भी शौक नहीं हुआ, क्योंकि यार जरूरी थोड़ी है हर बार मुंह से ही बताया जाए, कई बार मेकअप के पीछे छुपी झुर्रियां भी बता देती हैं। अब भाई बात करते हैं शो के बारे में। आधे से ज्यादा कंटेस्टेंट अपने आप को पहले से ही फेमस डिक्लेयर कर चुके हैं कि हमारी वीडियो पे इतने व्यू आ रखे हैं, ये आ रखा है, वो आ रखा है। एक कह रहा है मैं अपनी स्माइल की वजह से फेमस हूँ, एक कह रही है मैं अपनी हॉटनेस की वजह से फेमस हूँ। अरे दल्लो तुम तुम साड़ी इससे टैलेंट कहते हैं, तुम जो करोगे बहन चो, तुम हंस के दिखा रहे हो और फेमस हो रहे हैं, ये कोई बात है? वैसे एक बात बताऊं, अगर भाई जो इसकी ऑडियंस है ना और ये हंस रहा है उसकी वजह से फेमस है, तो बहन चो तुम्हारी पब्लिक भी चूतिया है। अगर यार तुम बिग बॉस की कॉपी कर रहे हो, कम से कम एक्टिंग तो ओरिजिनल कर लो यार। और आशिका को छोड़ के इस शो में मैं तो किसी को जानता नहीं, और आशिका को भी भाई तुम्हें पता है मैं कैसे जानता हूँ, मेरा और उसका डंपर और ट्रॉली वाला रिश्ता है।
खैर भाई वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मेरा कोई पर्सनल हेट नहीं है इन चमकीले चूजों से भाई, कुछ भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं, किसी को पर्सनली हेट मत देना, किसी को गाली मत बकना, किसी को कुछ मत मत कहना। मतलब कभी जाके कमेंट कर दो एल्विश की वीडियो से आए, कुछ मत करना यार, मेरे को अच्छा नहीं लगता। entertainment purpose के लिए वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर सब चीज कर देना। और बहुत सारे बहुत सारे तो क्या, एक भी मेरा दोस्त नहीं है जो इनमें गया था <laughs> तो ठीक है, तो कुछ भी हेट वेट मत देना। वीडियो पसंद आई लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब सब चीज कर देना। Instagram पे मेरे को फॉलो कर लेना, एल्विश अंडरस्कोर यादव, यहीं कहीं आ गया होगा। और क्या क्या करना तुम्हें, और भाई मेन चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरे को, और मेरे मेरे क्या कहते हैं मेरा ब्याह भी करवा दो। और भाई सारे सुन लो, अगर टिकटॉकर के बारे में फालतू बोल दिया ना किसी ने, सारे सबकी गांड फाड़ दूंगा, समझ आ गई है। और तू साढ़े लगा रहे, रुक कैसे गया तू बहन चोद बता, हैं रुक रुकेगा करूं अभी कहूं क्या कह रहा, टोनी कक्कड़ की गुद्दी ना अपनी चाहिए हैं, सही कह रहा। जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं। गांड मराए टिकटॉकर।
हिंदू भाइयों शेर बनो, जवाब दो ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
Name is Deepak and मैं लोगों को हंसाने के लिए फेमस हूँ। मतलब लोगों को मेरी स्माइल बहुत पसंद आती है।
एक थप्पड़ मार दूं तो साले मुंह के दांत गांड से निकलेंगे।